Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम नीट रिलेटेड और एम्स रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले नीट रिलेटेड अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो नीट के जो registration है वो फिर से रीओपन हुए हैं और इनकी लास्ट डेट आज टेंथ अप्रैल 24 यानी कि रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। दस बजकर के पचास मिनट तक आप registration कर सकते हैं और fees का पेमेंट रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक कर सकते हैं। तो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने नीट का फॉर्म अभी तक नहीं अप्लाई किया है वो आज टेंथ अप्रैल 24 को रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक अप्लाई कर सकते हैं। तो पहला अपडेट तो ये है। दूसरा अपडेट ये है कि जो कैंडिडेट्स ये सोच रहे हैं कि नीट का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो जाएगा या इलेक्शन की वजह से कुछ नीट के एग्जाम में प्रॉब्लम आएगी, तो इसके रिगार्डिंग एनटीए ने एक पब्लिक नोटिस जारी किया है और ये क्लियर कर दिया है कि जो जनरल इलेक्शन हो रहे हैं लोकसभा के, उसकी वजह से जो एनटीए के एग्जाम्स होंगे उन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। एनटीए ने इस पब्लिक नोटिस में यह भी कहा है कि सोशल मीडिया पर इस प्रकार की रूमर्स फैल रही हैं कि अगर किसी कैंडिडेट ने जनरल इलेक्शन में वोटिंग किया है और उसकी फिंगर पर अगर इंक लगी हुई है तो उसको एग्जाम में नहीं बैठने दिया जाएगा, ऐसा सोशल मीडिया पर इस प्रकार की फेक न्यूज फैल रही है। तो एनटीए ने क्लियर किया है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा किसी प्रकार की कोई गाइडलाइन भी इश्यू नहीं की गई है एनटीए द्वारा। तो कैंडिडेट को इसके बारे में बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए कि जनरल इलेक्शन की वजह से एनटीए के जो भी एग्जाम होंगे, जैसे नीट के एग्जाम होंगे, सीयूईटी के एग्जाम होंगे, जेईई मेंस वगैरह के एग्जाम होंगे, तो इन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और मैं आपको ये पहले भी बता चुका हूं कि जो नीट की एग्जाम है फिफ्थ ऑफ मई 24 शाम दोपहर दो बजे से लेके शाम पांच बज के बीस मिनट तक कंडक्ट होगी। किसी भी कैंडिडेट इस भ्रम में नहीं रहे कि इलेक्शन की वजह से इसमें आगे पोस्टपोन्ड हो सकती है या फिर इनमें कोई प्रॉब्लम आ सकती है। इसके बारे में मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, क्योंकि ये पहले भी ऐसा हुआ है, 2019 में भी इस प्रकार से एग्जाम हुए थे इलेक्शन के टाइम में, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो दूसरा अपडेट ये है कि इलेक्शन का नीट की एग्जाम पर या एनटीए की जो भी एग्जाम है उन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तीसरा update AIIMS BSc nursing post basic इनकी एग्जाम और registration के बारे में है। तो इनकी जो registration डेट है वो एक्सटेंड हो चुकी है। जो बेसिक registration की डेट है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल 24 शाम पाँच बजे तक बेसिक registration कर सकते हैं एम्स बीएससी नर्सिंग या पैरामेडिकल कोर्सेज का या बीएससी पोस्ट बेसिक का। इसके बाद में कोड जनरेट कर सकते हैं थर्टी अप्रैल ट्वेंटी फोर तक और फाइनल registration भी थर्टी अप्रैल ट्वेंटी फोर तक कर सकते हैं। इसमें जो स्टेटस है एप्लीकेशन का वो चेक कर सकते हैं एट्थ मई ट्वेंटी फोर तक, और अगर उसमें कोई कमी हो गई और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको अपलोड करना हुआ इसमें तो ये थर्टीन मई ट्वेंटी फोर तक कर सकते हैं इसमें। तो ये था बीएससी नर्सिंग के लिए जो डेट एक्सटेंड हुई है एम्स की। तो ये मोस्टली तीन अपडेट थी जो मैंने आपको देना उचित समझा है। और आप अभी इस समय तैयारी करते रहें क्योंकि एग्जाम बिल्कुल नजदीक आ चुका है और यही समय है आपका तैयारी करने का। इसमें आप अच्छी तैयारी करोगे, आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा। आपको मेहनत करनी है, आगे जो भी होगा वो देखा जाएगा, कितना स्कोर आता है इसकी आप टेंशन मत लो, आप सिर्फ मेहनत करो और जब मेहनत करोगे तो आपका अच्छा ही स्कोर आएगा। मैं ईश्वर से यही कामना करता हूं कि आपको अच्छा कॉलेज मिले, आपकी अच्छी तैयारी हो। इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहाँ एंड करता हूं। मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।